जैस्री कृष्णा दोस्तों, स्रीष्टी कान चैनल में आप सबको स्वागत है एक और छोटा सा विशे लेकर में आप सामने को पस्तित वाहूं लेकिन छोटा विशे जरूर है लेकिन ये आपकी मूल भूताव शक्ताओं को पूर्ण करेगा शिवतांड विश्तोत्रवन के बारे में आप सबने सुना होगा रावन द्वारा रजित, रावन ने इसकी रचना की थी धन प्राप्ती के लिए, एस्वर प्राप्ती के लिए, सुख्सो भागी की प्राप्ती के लिए तो उसकी जितनी लक्ष्मी तो अभी फलाल कोई प्राप्त नहीं कर सकता लेकिन लक्ष्मी प्राप्त अवश्य कर सकता है सुक्सो भाग्य प्राप्त अवश्य कर सकता है शीव की कृफ़ा प्राप्त हो शकती है तो सीवतांडो इस्तोत्रम का पाठ कब करें कि उसका फल मिले रावन कब करता था रावन इसिस्तोतर का पाठ सारी पूजा पाठ जो भी वो दिन दैनिक थी सुरुए से लेके शाम तक की उसके बाद में रात्री के समय करता था जब सब पूजा पाठ हो जाती थी उसके बाद में सबसे लाश्ट यही होता था इसको करने के पश्चात ही वो सोता था लेकिन अधिकतर लोग जो हैं वो दिन के समय भी इसका पाठ करते हैं तो उसका फल प्राप्त नहीं होता अपित्व दो से लिमता है तो आपकी भी आसपास यदि कोई शिवतानडव विश्टोत्रम दिन में स्रमन करता है पाठ करता है तो आप उसको समझाईएगा और रात्री को करने के लिए बोल लेगा सिवतानडव विश्टोत्रम का पाठ करने से यदि कोई आपका पैसा फसा हुआ है लक्षमी आने का मार्ग बंद हो गया है करजे की स्थितिम आप आ गये है तो शिवतानडव विश्टोत्रम का पाठ कीजिए इसका पाठ करने से कुछ ही दिनों में आपको धन प्राप्ति होगी किसी ना किसी रूप में किसी को आपने अगर दे रखा है तो वो आपको लोटा देगा धन आएगा कैसे यह आप देखिएगा आप आश्च्रे करेंगे कि किस तरीके से प्राप्ति होई धन की अवश्य करिएगा पाठ और शिवतानडव इस्तोत्रम आप कपूर जलाकर रात्री को कर सकते हैं नियम सिर्फ यही है रात्री में आप कर सकते हैं सुर्यास्त के बाद में आठ बजे के बाद में आप आराम से कर सकते हैं इसके बाद में पुजापाठ नहीं होती किसी भी देवी देखा कि पुजापाठ आरती नहीं होती सिर्फ meditation आप कर सकते हैं अवश्य करिएगा और आराम से करिएगा हिंदी में भी कर सकते हैं संस्कृत हाती है तो संस्कृत में बहुत अच्छा होता है आप हिंदी में भी कर सकते हैं जबी भी आप करिएगा तो मन में सांती अवश्य रखिएगा क्योंकि सांती के तल्यान के प्रेरत हैं भगवान शिव तो यदि आप बैठ हैं करने के लिए शिवतांड विश्तत्रम तो जो भी आपके अनरगल विचार हैं उनको दूर कीजिएगा और इसका पार्ट अवश्य करिएगा लाब उठाईएगा लोगों को शेर कीजिएगा कि इसका जो टाइम है वो रात्री का है अगर आप फल प्राप्त करना चाहते हैं आप धन प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको रात्री को इसका पार्ट करना चाहिए सिर्फ कपूर जला सकते हैं अगर नहीं हो तो कोई बात नहीं आप आसन बिछा कर पूरु दिशा में मुकर कर पढ़ सकते हैं आपको तुरंत लाग मिलना सुरू हो जाएगा सावन का महीना चल रहा है तो आप भी इसका फायदा उठाइए लोगों को शेयर कीजिए ज़्यदा ज़्यदा और पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को फिर मिलेंगे नेक्स टूडियो में नई अद्वुद जनकारी लेकर तब तक लिजए से पिसना श्री राद है